साथियों, आज हम एक ऐसी कहानी लेकर आए हैं जिसे सुनकर हमारी आंखें खुल जाएंगी। कहानी का शीर्षक है स्वर्ग का दूध, जिसके लेखक है अशोक सावन। एक दिन गुरु रामानंद ने अपने माता पिता का पिंडदान करने का कार्यक्रम निश्चित किया, जिसमें गाय का दूध होना आवश्यक था।
गाय का दूध आश्रम में नहीं था, अतएव दूध बाहर से मंगवाया जाना था। दूध लाने की जिम्मेदारी कबीर दास जी को देते हुए गुरु रामानंद ने कहा, कबीर तुम गांव जाओ और कहीं से भी गाय का दूध जल्दी लेकर आओ, जिससे समय से पितरों को तर्पण किया जा सके। कबीर दास जी ने दोहनी मटकी उठाए और गांव की ओर चल दिए। रास्ते में कबीर दास जी ने सोचा कि गुरु जी के माता पिता स्वर्गवासी हो गए हैं, इसलिए स्वर्गवासी वाली गाय का दूध ही लाकर गुरु जी को दूं, तभी उनके माता पिता तक दूध पहुंच सकता है। कबीर दास जी ने सोचा कि लोग कितने मूर्ख हैं, बिना विचारे किसी भी प्रथा को सही मान बैठते हैं। वह यह विचार करते हुए एक गांव पहुंचे। वहां उन्होंने गांव वालों से पूछा कि यहाँ क्या कोई गाय मरी है? कबीर दास जी का यह सवाल सुनकर गांव वाले सोच में पड़ जाते हैं कि आखिर इस साधु से मरी गाय का क्या वास्ता। उसे गांव वालों ने बताया कि यहाँ तो कोई गाय नहीं मरी है, पड़ोस के गांव में पता लगाओ। वहां एक व्यक्ति से पूछा, यहाँ कोई गाय मरी है? उस व्यक्ति ने कहा, हाँ एक गाय मरी है जो गांव के बाहर एक गड्ढे के पास है। कबीर दास जी ने रास्ते में हरी घास का एक गट्ठर लेकर उस गाय के पास जाकर और घास गाय के मुंह के पास रखकर बगल में बैठ गए। उधर रामानंद जी को पितरों के पिंडदान हेतु तर्पण का कार्यक्रम विलंब हो रहा था। कबीर दास जी के समय से वापस न आने पर कुछ शिष्यों को भेजकर अविलंब का पता लगाने को कहा। शिष्यों ने कबीर जी को ढूंढते हुए उस गांव में पहुंचे जहां गाय मरी हुई थी। शिष्यगण मरी हुई गाय के पास गए तो देखा कि कबीर जी कुछ हरी घास गाय के मुख के पास रखकर वहीं पर बैठे थे। शिष्यों ने कहा कि गुरुजी आश्रम में आपका इंतजार कर रहे हैं और आप यहाँ क्या कर रहे हैं? कबीर ने कहा, तुम लोग जाओ, मैं जल्दी ही आऊंगा। शिष्यगण वापस आकर गुरुजी से सारा वृतांत बताया और कहा कि गुरुजी, कबीर तो पागल हो गया है, वह एक मरी हुई गाय के पास दोहनी मटका रखकर बैठे हुए हैं। रामानंद को गुस्सा आया और झुंझला कर चल दिए। वहां पहुंचने पर देखा कि कबीर दास हरी घास गाय के मुंह के पास रखकर दोहनी मटका बगल में बैठे हुए हैं। रामानंद जी ने गुस्से में कहा कि कबीर तुम यहाँ क्या कर रहे हो? कबीर ने उत्तर दिया, गुरुजी माता पिता स्वर्गवासी हो गए हैं, इसलिए हमने सोचा कि स्वर्गवासी गाय का दूध ही तर्पण करने के लिए उनको मिलना चाहिए, इसलिए यहाँ गाय के पास घास लेकर बैठे हुए हैं। जैसे ही गाय घास खाने लगेगी वैसे ही हम तुरंत गाय का दूध निकालकर चलेंगे। गुरु रामानंद ने कहा, बेवकूफ, कहीं मरी हुई गाय घास खाएगी? तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है।
कबीर ने कहा कि क्षमा करे गुरुदेव, यदि मरी हुई गाय घास नहीं खाएगी तो कहीं मरा हुआ आदमी दूध पिएगा। कबीर दास जी का यह उत्तर सुनकर रामानंद लज्जित हुए और अपने कृत्य पर बहुत पश्चाताप किए। गुरुजी ने कबीर से कहा कि कबीर तुम बहुत महान हो, तुमने हमारी आंखें खोल दी, इसलिए कहा गया है कि जिसने न किया तर्क उसका जीवन बना नर्क। साथियों, आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। उससे पहले हमारे चैनल विनय बौद्ध को सब्सक्राइब कर ले, लाइक और शेयर करना ना भूले। namo buddhay, जय भीम। तर्कवादी बने, विज्ञानवादी बने।